Rajasthan के इन तीन रजवाड़ों ने पंजाबी मुंडों को धूल चटाया, पंजाब किंग्स को प्लेऑफ से बाहर का रास्ता दिखाया। जी हां, बात करें पीबीकेएस वर्सेस आरआर मुकाबले की तो यहां पर एक रोचक, एक दिलचस्प मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स ने पंजाबी मुंडो को तीन विकेट से हरा दिया है और ये जो पूरा मुकाबला रहा इसमें तीन राजस्थान के रजवाड़ ये रहे जिन्होंने अपना छाप छोड़ा, अपना हुनर, अपनी काबिलियत दिखाई और एक दिलचस्प और एक रोचक मुकाबले में जीत पंजाब की मुंह से छीनकर राजस्थान की झोली में डाल दिया। वहीं अगर हम पंजाब किंग्स की बात करें तो गुरु, उनकी टीम जीत की पटरी से उतर चुकी है। पिछले दो मुकाबले दिलचस्प और रोचक तरीके से वो हारते हुए नजर आए और अगर आप ipl 2024 की टाइटल जीतना चाहते हैं, ipl 2024 अपने नाम करना चाहते हैं, आप प्लेऑफ में जगह बनाना चाहते हैं, तो ऐसे ही रोचक मुकाबले जो हारी है पंजाब किंग्स उनको अपनी झोली में डालना होता है, तभी जाकर आपका जो लय होता है, मोमेंटम जो होता है जीत का, वो बरकरार रहता है, जो जीत की आदत होती है वो कायम रहती है। लेकिन पंजाब किंग्स कहीं ना कहीं से हार के दरवाजे खोज लाता है और जो मुकाबला कभी सत्रहवें या अठारहवें ओवर में लगता है कि नहीं अब पंजाब किंग्स इस पर मोहर मार लेगा, वहां से वो हार जाते हैं। पंजाब किंग्स के लिए समस्याएं बड़ी हैं, उसके हम, उसका हम चर्चा करेंगे, उसके विश्लेषण करेंगे। लेकिन गुरु सबसे पहले हम इस मुकाबले में राजस्थान के तीन रजवाड़ों के प्रदर्शन पर नजर डाल लेते हैं, गौर फरमा लेते हैं, प्रकाश डाल लेते हैं कि उनका कैसा प्रदर्शन रहा और कैसे उन्होंने अपने प्रदर्शन के दम पर यहां पर पंजाब किंग्स को मात दे दिया और उनको प्लेऑफ से बाहर का भी रास्ता दिखा दिया। उस पर हम चर्चा करेंगे समीकरण पर, लेकिन सबसे पहले उन तीन राजस्थानी रजवाड़ों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले सिमरन हिटमेयर, मुकाबला हार चुकी थी राजस्थान रॉयल्स। सत्रह दशमलव दो ओवरों की समाप्ति पर 115 पर पांच विकेट गिर चुके थे। वहां पर ध्रुव जुरेल सात छोड़ चुके थे सिमरन हिटमेयर का। उससे पहले रियान पराग अपना विकेट फेंक चुके थे, जिस कारण से सिमरन हिटमेयर क्रीज पर आए थे। न संजू सैमसन का बल्ला बोला था, न यशस्वी का बल्ला बोला था, न कोटियान का बल्ला बोला था, जिस कारण से राजस्थान रॉयल्स जो मुकाबला आसानी से जीत जाना चाहिए था उसको रोचक बना चुकी थी, उसको फंसा चुकी थी, या यूं कहें जब सिमरन हिटमेयर क्रीज पर आए थे तो मुकाबला गवा चुकी थी। लेकिन सिमरन हिटमेयर के इरादे कुछ अलग थे। हिटमेयर ने कहा कि अगर राजस्थान ने मुझे किसी वजह से इस टीम में रखा हुआ है तो वो वजह ये है, ये काबिलियत है मेरी, मैं मुकाबलों को फिनिश करने के लिए जाना जाता हूं, मैं फिनिशर हूं और मेरी फिनिशिंग एबिलिटी आज आपको देखने को मिलने वाली। दस गेंदों पर सत्ताईस रन कुटे और अपने साथी वेस्ट इंडियन, वेस्ट इंडियन खिलाड़ी रॉबमैन पावेल के साथ सात गेंदों पर जो इनकी इक्कीस रनों की साझेदारी रही, इसने पंजाब किंग्स के जबड़े से जीत छीनी है और किसके झोली में डाल दिया है, राजस्थान रॉयल्स की झोली में। और जो आखिरी ओवर में अर्शदीप सिंह की यॉर्कर गेंद पर जो इन्होंने छक्का लगाया उसने सबका दिल जीत लिया और वहीं पर यह तय हो चुका था कि सिमरन हिटमेयर एक अलग लेवल के खिलाड़ी हैं। सिमरन हिटमेयर में जज्बा है, जुनून है, जोश है और नेवर डाई एटीट्यूड है।
तो फिनिशिंग एबिलिटी इनमें खास है और 10 गेंदों पर 27 रन देख सकते हैं, लगभग 300 का स्ट्राइक रेट 270 का इन्होंने बनाकर रखा और राजस्थान रॉयल्स को जीता, हारा हुआ मुकाबला जीता कर दिखाया। बात करें अगर दूसरे खिलाड़ी की तो यह है KeshvMaharaj. ये आज अश्विन नहीं खेल रहे थे, युजवेंद्र चहल के साथी थे। अश्विन के रूप में युजवेंद्र चहल को एक अनुभवी साथी हर समय मिलता आया है, जो काफी अनुभव अपना साझा करते हुए आए हैं, उनको टिप्स देते हुए आए हैं, बताते हैं किस लेंथ पर कैसे गेंदबाजी करनी चाहिए। लेकिन आज KeshvMaharaj थे। KeshvMaharaj ने आज बेहतरीन गेंदबाजी की है, पंजाब किंग्स के बल्लेबाजों को परेशान किया, हैरान हैबत में डाला और 2 विकेट निकाले 4 ओवर में मात्र 23 रन देकर। और ये जो पिच थी, यहां पर बल्लेबाजी आसान थी, यहां पर जो बल्लेबाज टिक कर खेलता था वो आसानी से रन बना सकता था। लेकिन वहीं पर पंजाब किंग्स के बल्लेबाज स्ट्रगल करते हुए नजर आए, राजस्थान रॉयल्स के बल्लेबाज तो अनवांटेड प्रेशर लेकर भैया मुकाबले को फंसाते हुए नजर आए। लेकिन जिस गेंदबाज ने छाप छोड़ी आज पूरे मुकाबले में वो KeshvMaharaj रहे। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही नपी तुली गेंदबाजी, लाइन लेंथ पकड़ कर रखा, टिप्पे से भटके नहीं, जिस कारण से 2 विकेट भी निकाले, बहुत इकोनॉमिकल भी रहे, मात्र 23 रन खर्चा और मिडिल ऑर्डर को तहस नहस कर दिया पंजाब किंग्स के। TrentBoult, इनकी जितनी भी चर्चा कर लें भैया उतनी ही कम रहती है। ये TrentBoult कह सकते हैं बैकबोन है राजस्थान रॉयल्स के। हालांकि अभी तक इस मुकाबले से पहले राजस्थान रॉयल्स की एक स्ट्रेटजी साफ थी कि TrentBoult को शुरुआती ओवर में उपयोग कर लेना है। अगर उनका हम किसी वजह से 2 ओवर करवाते हैं तो कोई बात नहीं, उनको यूजलेस कर देंगे, 2 ओवर के बाद हम उनका प्रयोग नहीं करने वाले हैं। अगर उनका 4 ओवर हम खत्म करवा देते हैं वो अच्छी बात है, शुरू में ही 4 ओवर खत्म करवा देंगे। लेकिन जब पिछला मुकाबला TrentBoult को डेथ ओवर्स में उपयोग नहीं किया, मात्र 2 ओवर उन्होंने गेंदबाजी की, पिछला मुकाबला हार गई राजस्थान रॉयल्स, वहां पर आवेश खान खूब खर्चीले साबित हुए, तो दिमाग ठनका SanjuSamson का कि भैया बोल्ट से ज्यादा अनुभवी तो कोई हो ही नहीं सकता। वो डेथ ओवर्स में गेंदबाजी कर सकते हैं, वो पावर प्ले के ओवर में गेंदबाजी कर सकते हैं, वो मिडिल ओवर में गेंदबाजी कर सकते हैं, तो क्यों ना हम जो उपयोगिता डेथ ओवर्स वाली बोल्ट का नहीं पा पा रहे हैं उस, उसको उपयोगी बनाया जाए। यहां पर आज के मुकाबले में जो अच्छी बात दिखी, जो खास बात दिखी, वो रहा TrentBoult को डेथ ओवर करवाना। और यूं कह सकते हैं जो मुकाबले में जीत और हार का अंतर रहा वो बोल्ट का आखिरी ओवर था। वहां पर उन्होंने आशुतोष शर्मा का विकेट निकाला, 8 रन मात्र खर्चे और 4 ओवरों के स्पेल में मात्र 22 रन देकर 1 विकेट। शुरुआती ओवर्स की बात करें तो वहां पर तो रन खर्च करते ही नहीं, ये इनकी स्पेशलिटी है। ये पहली बार नहीं करते हुए नजर आए कि जिसकी चर्चा की जाए, हर मुकाबले में करते हुए नजर आए हैं। हाँ, आज ड्रॉबैक यही रहा कि विकेट नहीं निकाल पाए। हर मुकाबले में विकेट कॉलम में विकेट जरूर रहता है बोल्ट के नाम पावर प्ले के ओवरों में, लेकिन आज जो बोल्ट की खासियत रही वो डेथ ओवर की गेंदबाजी रही। राजस्थान रॉयल्स की यह समस्या बनी हुई है डेथ ओवर की गेंदबाजी, जब से संदीप शर्मा बाहर हुए हैं तो आज जो SanjuSamson ने भरोसा दिखाया है बोल्ट के ऊपर, उस भरे भरोसे पर खरे उतरे हैं और अपने कप्तान को निराश नहीं किया। अंतिम ओवर की जो गेंदबाजी रही बोल्ट की, वही जीत और हार का फासला रहा दोनों टीमों में। तो ये तीन रजवाड़ों ने बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही आप कह सकते हैं बेमिसाल प्रदर्शन करके दिखाया है और Rajasthan को मुकाबला जीता है। एट द टॉप टेबल है, वहीं आठवें नंबर पे पंजाब किंग्स है। छह मुकाबले में दो में जीत, चार में हार। पंजाब किंग्स के लिए समस्याएं ही समस्याएं हैं और ऐसी टीम प्लेऑफ में जगह नहीं बनाती। वो समस्याएं ये हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ओहदे के जो खिलाड़ी हैं वो कार्य भार अपने ऊपर नहीं संभाल लेते हुए दिख रहे हैं। चाहे हम shikhardhawan की बात करें, चाहे बेस्टो की, चाहे लियाम लिविंगस्टन की, चाहे सैम करन की, ये जितने भी बड़े ओहदे वाले खिलाड़ी हैं ये भार लेते हुए नहीं दिख रहे हैं, जिस कारण से जो युवा अनकैप्ड खिलाड़ी हैं उनके ऊपर भार ज्यादा है। चाहे आशुतोष शर्मा की बात करें, चाहे शशांक सिंह की बात करें, चाहे प्रभसिमरन की, चाहे अथर्व तायड़े की बात कर लें, बहुत इनके ऊपर प्रेशर दिया जा रहा है, जिसमें शशांक और आशुतोष ने बल्लेबाजी भी की है, लेकिन ट्रस्ट पंजाब किंग्स उनके ऊपर नहीं दिखा रहा है। आज आशुतोष शर्मा प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं थे, इंपैक्ट प्लेयर सब्स्टिट्यूट के रूप में शामिल थे कि जरूरत पड़ती तो उनको बल्लेबाजी कराते, नहीं पड़ती तो किसी गेंदबाज को शामिल कर लेते। तो ये चीजें हैं पंजाब किंग्स के लिए। बहुत कठिन परिस्थिति हो चुकी है, लगभग वो प्लेऑफ के रेस से बाहर हैं, आठवें स्थान पर अटके हुए हैं। उनकी टीम की स्थिति भी ठीक नहीं है जिससे ये कहा जा सके कि ये टीम वापसी कर सकती है। इस टीम में दमखम नजर नहीं आ रहा है, खासकर स्पिन के खिलाफ इनके बल्लेबाज स्ट्रगल करते हुए नजर आते हैं। जितेश शर्मा हो, चाहे बात कर लें हम लोग shikhardhawan, चाहे बात कर लें लियाम लिविंगस्टन की, चाहे बात कर लें सैम करन की, सभी का डमाडोल स्थिति है। कोई भी बड़ा खिलाड़ी अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए नहीं दिख रहा है, जिस वजह से पंजाब किंग्स का लगभग प्लेऑफ से पत्ता कट चुका है। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि क्या आपको भी लगता है कि पंजाब किंग्स प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है। अगर कुछ उम्मीद है तो आप जरूर कमेंट में दाग दीजिएगा। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।